हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रितु, स्वाद चैनल में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ शिमला मिर्च की सब्ज़ी, लेकिन एक अलग तरीके से, जो खाने में बहुत ही अमेजिंग लगती है। आपके घर में कोई गेस्ट आने वाला हो तो आप अगर इसे बनाएँगे ना तो आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेगा। तो आइए फटाफट से वीडियो में देख लेते हैं कि मैंने इसको कैसे बनाया है। इसको बनाने के लिए मैंने सबसे पहले यहाँ पर लिए हैं बॉयल। ये करीब चार बड़े साइज़ के बॉयल आलू थे, जिनको मैंने छील कर कद्दूकस कर लिया है। कद्दूकस करने से क्या होता है, इसमें कोई भी गुठली वगैरह नहीं रहती। अब मैंने गैस पर एक पैन रखा था, उसमें डाला था मैंने दो टेबल स्पून ऑयल। जब ऑयल अच्छे से गर्म हो गया मेरा, फिर मैंने डाल दिया उसमें जीरा। जीरा जब तड़क गया तो मैंने उसमें डाल दिया अपने ये ग्रेट किए हुए बॉयल आलू। साथ में मैंने डाल दिए इसमें थोड़ी सी हल्दी पिसी हुई, थोड़ी सी डाल दी है मैंने इसमें पिसी हुई लाल मिर्च पाउडर और साथ में थोड़ा सा डाल दिया है मैंने इसमें गरम मसाला। आप चाहें तो उसमें और भी मसाले डाल सकते हैं, इसको जितना चटपटा बनाना चाहते हैं आप इसको बना सकते हैं। साथ में डाल दीजिए आप स्वाद अनुसार नमक और फिर इसको आप अच्छी तरह से भून लीजिए। और थोड़ी सी डाल दीजिए इसमें ये करीब एक हरी मिर्च थी जिसको मैंने बारीक बारीक कट कर लिया था, इसको भी डाल दिया। अब मीडियम फ्लेम पर आपने क्या करना है, इस आलू को खूब अच्छी तरह से भून लेना है ताकि ये बढ़िया सा भुन जाए। तो देखिए आलू हमारा भुन गया है, मैंने इसे करीब पाँच मिनट तक भून लिया था। पाँच मिनट तक आप इसको भूनिएगा, ये बहुत अच्छी तरह से भुन जाता है। और लास्ट में डाल दीजिए इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया, जिससे इसका फ्लेवर और बढ़ जाता है। अब इसको आप साइड पे रख दीजिए ठंडा होने के लिए, क्योंकि इसका यूज़ हम करेंगे बाद में। आइए चलते हैं अपने दूसरे प्रोसेस पर। ये मैंने पैन लिया है जिसमें मैंने डाला है तीन टेबल स्पून भर के मस्टर्ड ऑयल। आप जो भी ऑयल खाते हैं वो डाल सकते हैं। जब ऑयल आपका अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो मैंने इसमें डाला है ये दो बड़े साइज़ के प्याज लिए थे जिनको मोटा मोटा ऐसी रफली कट कर लिया था, वो डाल दिया है। दस बारह कलियाँ लहसुन की डाल दी हैं ऐसे ही साबुत बिना काटे मैंने, और इनको मैंने हल्का सा पहले फ्राई कर लेना है। गैस की फ्लेम को मीडियम कर लीजिए और इसको हल्का सा भून लीजिए। ये मैंने लिए करीब पाँच छः काजू, जिससे इसका फ्लेवर और ज़्यादा बढ़ जाता है। और साथ में डाल दिया है मैंने ये दो टमाटर लाल वाले लिए थे बिल्कुल, इनको मोटा मोटा चॉप करके डाल दिया, यानी मोटा मोटा कट कर दिया बस, ज़्यादा उसको बारीक करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इन सबको आप मीडियम फ्लेम पर दो तीन मिनट तक पहले अच्छी तरह से भून लीजिए ताकि आपका प्याज और लहसुन पर हल्के हल्के से स्पॉट आ जाए। ये देखिए आपको दिख रहा होगा हल्के हल्के से स्पॉट आ गए हैं प्याज और लहसुन पर। अब आप इसमें डाल दीजिए थोड़ा सा नमक और फिर इसको हल्का सा मिक्स कर लीजिए ताकि नमक जो है वो भी अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाए। अब आपने क्या करना है, इसमें हमने मिक्स करने हैं कुछ मसाले। ये मैंने लिए एक टीस्पून भर के पूरी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून लिया है मैंने इसमें पिसा हुआ धनिया पाउडर और हाफ टी स्पून लिए मैंने इसमें पिसी हुई हल्दी, उसको मैंने इसमें डाल दिया है और अच्छी तरह से मिक्स करके आप इसको एक मिनट तक भून लीजिए ताकि मसालों का फ्लेवर अच्छी तरह से आ जाए, मसाले भी हमारे भुन जाए। अब गैस को धीमा कर दीजिए और डाल दीजिए इसमें दो तीन टेबल स्पून पानी, क्योंकि हमने क्या करना है, इसको ढककर अच्छी तरह से पकाना है तब तक जब तक कि हमारे टमाटर प्याज वगैरह जो है ना अच्छी तरह से मैश ही ना हो जाए। तो मैंने इसे करीब दो तीन मिनट तक पका लिया और फिर मैं इसको खोल रही हूँ तो ये देखिए टमाटर प्याज हमारे अच्छी तरह से हो गए मैशी। अब इसको ठंडा होने के लिए आप साइड में रख दीजिए। अब मैंने यहाँ पर ली है शिमला मिर्च।
ये बड़े साइज़ की शिमला मिर्च आप लीजिएगा तो उससे ये बहुत अच्छी बनती है। शिमला मिर्च को पहले अच्छी तरह से धो लीजिए, फिर आप पोंछ लीजिए। और फिर आपने क्या करना है, जो उसकी डंडी होती है ना ऊपर की, उसको आप निकाल दीजिए। और हाँ फ्रेंड, जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं वो जल्दी जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक के बटन को ज़रूर प्रेस करें, अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि जो भी वीडियो मैं लेकर आऊँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास फ़ौरन आ जाए। अब आपने क्या करना है, शिमला मिर्च को नाइफ की हेल्प से इस तरह से गोल गोल रिंग में काट लेना है। इतने बड़े साइज़ की शिमला मिर्च में करीब तीन रिंग निकलेंगे, यानी तीन इसको कट लगाने हैं ताकि तीन रिंग बन जाए। ये देखिए, इस तरह से आप इसको काट लीजिए। इसी तरह से हम दूसरी वाली शिमला मिर्च को भी कट कर लेंगे। शिमला मिर्च थोड़े बड़े साइज़ की लीजिएगा तो जिससे ये बनाने में आसान लगते हैं और देखने में भी सुंदर लगते हैं। बहुत छोटी शिमला मिर्च आप लेंगे ना तो वो इतने सुंदर नहीं लगेंगे देखने में और खाने में भी मज़ेदार नहीं लगेंगे। अब आपने क्या करना है, जो रिंग के अंदर बीज वाला हिस्सा होता है ना, उसको इस तरह से निकाल दीजिए, क्योंकि वह खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। इसकी जगह पर हम इसमें भरेंगे जो हमने मसालेदार टेस्टी वाला आलू बनाया था ना, वो हम भरेंगे। ये बहुत ही अमेजिंग सब्जी बनती है। साधारण सी शिमला मिर्च को भी आप इतनी अच्छी तरह से बना सकते हैं तो ये खाने में बहुत मज़ेदार लगती है। ये देखिए, बीज हमने निकाल दिए हैं इसके। अब हमने क्या करना है, जो हमने आलू बनाए थे ना, उसको इसमें बिल्कुल अच्छी तरह से भर देंगे। हाथ से बिल्कुल दबा दबा के ढेर सारा इसमें आलू भरिएगा। आलू भरते जाइए और हाथ से दबाते जाइए, बिल्कुल ऊपर तक भर दीजिए इसको और दोनों साइड से आप इसको अच्छी तरह से भर दीजिए। ये देखिए, जो दूसरे दोनों साइड से खुला है ना, उसको आप दोनों साइड से भर दीजिए बिल्कुल दबा दबा के, ये बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलेगा। ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है सब्जी। ऐसे तो शिमला मिर्च की सब्जी हम कई तरीके से बनाते हैं, एक बार आप इसको इस तरह से बना के देखिए, I am sure आपके घर में सबको ये ज़रूर पसंद आएगी और इसको बनाना भी बहुत आसान है। तो ये देखिए, सारे रिंग्स को हम इसी तरह से भर लेंगे। ये देखिए, हाथ से इसमें आलू डालते जाइए और दबा दबा के आप इसको भरते जाइए। ये खाने में बहुत ज़्यादा मज़ेदार लगती है, आपके बच्चों को भी ये बहुत पसंद आएगी। तो ये सारे रिंग्स देखिए मैंने भर लिए हैं। अब आपने क्या करना है, कोई भी आप पैन ले लीजिए और उस पैन में हल्का सा ऑयल से ग्रीस कर दीजिए। बस गैस की फ्लेम को बिल्कुल धीमा रखिए और उसमें रख दीजिए अपने ये आलू भरे हुए कैप्सिकम वाले रिंग्स और इसको ढक दीजिए दो तीन मिनट के लिए, ताकि ये अच्छी तरह से आलू क्रिस्पी से हो जाए और आपकी जो शिमला मिर्च है वो भी हल्की सी पक जाए। अब मैंने इसको दो तीन मिनट बाद खोला, ये देखिए एक साइड से बिल्कुल ये बढ़िया सी क्रिस्पी होने लग गई है। मैं आपको दूसरी भी दिखाती हूँ टर्न करके, तो आपको दिखेगा कि इसका आलू कितना अच्छी तरीके से भुन गया है। ये देखिए कितना अच्छी तरीके से इसका आलू जो है बिल्कुल क्रिस्पी हो गया है एक साइड से। सारी शिमला मिर्च को हम बारी बारी से इसी तरह से पलट देंगे और फिर आप दोबारा से इसको ढक दीजिए ताकि दूसरे साइड से भी ये अच्छी तरह से भुन जाए और शिमला मिर्च भी थोड़ी सी गल जाए। ये देखिए अब बिल्कुल ये बन के रेडी हो गई है। करीब इसमें पाँच सात मिनट लगते हैं। शिमला मिर्च भी हमारी गल गई है और आलू भी दोनों साइड से हो गया है क्रिस्पी। आप चाहें तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं, ये ऐसे भी बहुत मज़ेदार लगती है। लेकिन इसको थोड़ा सा और डिफरेंट स्टाइलिश बनाने के लिए और टेस्टी बनाने के लिए हमने जो ये टमाटर, प्याज और काजू और ये इसको हमने बनाया था ना, ठंडा होने के लिए रखा था, इसको आप मिक्सी में डाल के पीस लीजिए और इसकी बना लीजिए एक प्योरी। फिर आपने क्या करना है, गैस पे रखिए पैन, उस पर दो टेबल स्पून ऑयल डाल दीजिए, उसमें डाल दीजिए अपनी ये प्योरी और अब आपने इसको पकाना है।
थोड़ा सा डाल दीजिए साथ में पानी। जिस ग्राइंडर जार में हमने प्योरी पीसी थी ना, उसी में आप पानी डाल के इसको डाल दीजिए ताकि जो उसमें लगी है वो भी वेस्ट ना होए। और इसको धीमी आंच पर आप अच्छी तरह से थोड़ा सा पका लीजिए, यानी बढ़िया सा इसको भून लीजिए। लेकिन इसका ढक्कन ज़रूर लगा दीजिएगा, क्योंकि क्या होता है कि जब ये भूनती है ना तो ये उछल उछल के बाहर आती है और सारा जो किचन है वो गंदा हो जाता है। साथ में थोड़ा सा डाल दीजिए गरम मसाला। आप चाहें तो इसमें किचन किंग मसाला भी डाल सकते हैं, आपके पास जो भी मसाला हो आप इसको डाल दीजिए और ढक के इसे पाँच मिनट तक पका लीजिए। तो ढक के मैंने इसे पाँच मिनट तक पका लिया और फिर मैंने इसको खोला है। आपकी जो प्योरी है यानी जो ग्रेवी है बन के बिल्कुल हो गई है रेडी। बस आपने इसे इतना ही गड़ा रखना है। और अब डाल दीजिए इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। बस अब आपने क्या करना है, इसको आपने जिस भी सर्विंग डिश में सर्व करना है उसी में आप इस ग्रेवी को डाल दीजिए सारा। आपके घर में कोई गेस्ट आने वाले हों या छोटी मोटी कोई पार्टी हो तो आप इसको बनाइएगा, आपके घर में देखिएगा सब कितने खुश होंगे। और ये देखने में जितनी सुंदर लगती है ना, खाने में उतनी ही मज़ेदार लगती है। बस और उसके ऊपर सजा दीजिए अपने ये शिमला मिर्च के आलू भरे हुए रिंग्स। ये खाने में बहुत ही शानदार, बहुत ही अमेजिंग शिमला मिर्च की सब्जी है। आप मेरे कहने पर इसे एक बार ज़रूर बनाइएगा। जो लोग फेसबुक पर मेरे पेज को देख रहे हैं वो मेरे पेज को फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें और कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताया करिए कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं। ऊपर से डाल दीजिए थोड़ा सा डेकोरेट करने के लिए क्रीम। कोई जो आपके घर में मलाई होती है ना, दूध के ऊपर आती है, बस उसको हल्का सा फेंट लीजिए और उसको डाल दीजिए उसके ऊपर, या आप अमूल क्रीम का भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ी सी डाल दीजिए हरी धनिया वाली पत्ती। तो है ना कितना आसान इसे बनाना, बन के फटाफट से रेडी हो गई है हमारी सिंपल सी शिमला मिर्च की सब्जी को एक अलग अंदाज में बहुत ही सुंदर तरीके से बन के रेडी हो गई है, जो देखने में सुंदर लग रही है, खाने में भी बहुत मज़ेदार है। तो जल्दी मिलूंगी मैं आपसे ऐसी नई नई वीडियोज़ के साथ में। Bye bye, take care.